आप सभी का माजे करेशन चैनल पर हार्दिक स्वागत हैं कैसे हो आप सब आज का जो लेटस्ट वीडियो होगा उसमें आपको समर की फर्स्ट पेस्टल क्लेक्शन देखने को मिलेगी उमीद है कि आप इस आटिकल को जैसे की हमेशा की तरह धेर सारा प्यार देती हो इस वीडियो को भी दोगे क्योंकि ये मेरी समर की फर्स्ट पेस्टल क्लेक्शन है तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो आटिकल रहेगा ये कॉटन में आटिकल आएगा इसका जो दुपट्टा रहेगा कॉटन में ही इसका दुपट्टा आएगा जो की ब्यूटिफुल फ्लॉरल प्रिंटिंग के साथ रहेगा ये क्रीम शेड रहेगा इस आटिकल का ये इसकी लुक रहेगी दुपट्टे की फुल लेंथ और विट्थ के साथ रहेगा इसमें हलका हलका सा साल्फ प्रिंट भी रहेगा दुबट्टे में और बड़े प्यारे से फ्लार्स और कलर तन टास्ट बहुत ही प्यारे हैं इनके इसका जो बॉटम रहेगा वो क्रीम शेड में आएगा डाइ मीटर लेंथ के साथ 100% cotton फाब्रिक रहेगा ये और जो श्वर्ट का मटेरियल रहेगा वो इटैलियन कॉटन रहेगा ये इसकी प्रिंटिंग आ जाएगी फ्लॉरल प्रिंटिंग रहेगी और जो फ्लार्स हैं उनको वो पेपर मिरर वोग के साथ हाइलाइट किया गया है साइड में इसकी स्लीव आ जाएगी स्लीव का पैटरन थोड़ा डिफरेंट रहेगा और जो बैक है फुल वो फुल फ्लॉरल प्रिंटिंग के साथ जाएगी बहुत ही प्यारी और खिले-खिले से इस तरह से आठिकल की साथ में कॉटन का दुपट्ता इटैलियन कॉर्टन फैब्रिक रहेगा यह इसकी लुक का जाएगी और जो इसकी रेंज रहेगी वो रहेगी 1-8-5-0 1-8-5-0 की रेंज में आज का फर्स्ट आर्टीकल स्टार्ट होकर जिसमें आपको बहुत सारे color shades मिलेंगे जो second color option रहेगा ये आजाएगा grape color bottom सभी का plain रहेगा 100% cotton fabric के साथ Italian cotton रहेगा base shirt का प्यारे से flash printing के साथ जिसके उपर highlight रहेगी handwork के साथ paper मेरा work रहेगा इसका side में floral sleeves आजाएगी इसकी ये इसका back side आजाएगा साथ में रहेगा cotton का दूपट्टा जो की self printing के साथ floral printing के साथ दियाएगा comfortable fabric रहेगा ये ये इसकी look रहेगी 1850 की range में तो प्रिंटिंग भी थोड़ी डिफ्रेंट रहेगी बहुत ही प्यारे से कलर्स के साथ इनकी प्रिंटिंग रहेगी फ्लार्स की बैक साइड, फ्रेंट पर आपको लाइट हलका सा वॉक मिलेगा पेपर मिरर वॉक, साथ में रहेगा कॉटन का दुपट्टा जो की समर में काफी प्रेफरेबल होता है ये इसकी लुक रहेगी, बानेट फाइड जिरो की रेंज में नेक्स्ट बेबी पिंक कलर रहेगा बॉटम धाइमिटर लेंद के साथ बॉटम सभी की प्लेइन ही आएगी, इसका हाइलाइट सभी का हाइलाइट सेम स्टाइल नहीं रहेगा पेपर मिरर बॉग के साथ ये इसका फ्रंट रहेगा ये इसका फ्रंट रहेगा साइड में फ्लोरल प्रिंटिंग वाली इसकी स्लीव रहेगी ये इसका बैक सेड आजाएगा इटेलियन कॉटन फैब्रिक दुपट्टा सेल प्रिंटिंग के साथ साथ इसके उपर आपको फ्लोरल प्रिंटिंग भी मिलेगी बहुत ही प्यारे कलर्स बहुत ही प्यारा कॉंबिनेशन वा ने इट 5-0 की रेंज में नेक्स्ट आजाएगा लाइम शेड इसका जदू पट्टा है वो कंट्रास्ट में रहेगा बॉटम रहेगा सेम कलर शेड में ही कॉटन में ये शोर्ट रहेगा ये इसका बैक साइड आजाएगा ये इसका बैक साइड रहेगा इसका फ्रेंट लोग कुछ इस तरह से रहेगा ये जो बूटा है एक साइड में रहेगा इसका जोग के उपड़ साथ में इस दू पट्टा रहेगा मलमल कॉटन में हलका सा टैंगी सा कलर रहेगा वा नेट 5-0 की रेंज में फिर रोजी शेड रहेगा ये बॉटम प्लेन इसके उपर जो हाइलाइट किया है इससे थोड़ा साना ग्रेस फुल सा लगता है फैब्रिक भी लुक वाइस भी थोड़ी सी ये सेमी फॉर्मल लुक दिरेगा और ये रूटीन वाइस कैशल वेर में बहुत अच्छे आर्टीकल्स रहेंगे कमफर्टेबल रहेंगे और आप इसको मेशीन वोश कर सकते हो इजी वोश कर सकते हो ड्राइकलिन की इसको जरूरत नहीं पड़ेगी इस फैब्रिक को ये इसका दुपटा रहेगा फ्लोरल 1850 की रेंज में इसका दुपटा रहेगा ये रहेगा आइवरी में बॉटम ये इसके कलर कंट रहेंगे इसकी स्लीव आजाएंगे साइड में इसका बैट सेड रहेगा कुछ इस तरह से साथ में रहेगा इसका कैरेट शेड में दुपटा चेक्स रहेंगे इसके उपपर कुछ इस तरह से इसकी लूप रहेगी लाइट और डाक के कॉंबिनेशन के साथ 1850 की रेंज में नेक्स्ट जो आर्टिकल्ज रहेँगे यह आजाएंगे खादी कॉचन के आर्टिकल्स होंगे यह और जो इसका दुपटा रहेगा यह कॉटब डोरिया दुपट डोरिया में दुपट्टा आएगा और व्यूप रहेगे तसल्स हैंगे और्हस कुछ इस तरह से इसकी प्रिंटिंग आएगी सेंटर जो पैनल है इसका फिरोजी शेड में रहेगा साइड में इसके आ जाएगा ब्राउन शेड लाइथ ब्रॉज शेड फुल नेंथ और विप के साथ रहेगा यह आटिकल और यह बिल्कुल डिफरेंट और यूनीक आटिकल है बुटीक स्टाइल के इसका जो बॉटम का कलर रहेगा यह रहेगा फिरोजी और साथ में इसके लेस क्रोशिया लेस इंसर्ट है साथ में दो तरह की कॉटन फैब्रिक रहेगा हंड़ड परसंट यह इसकी रहेगी इंब्रॉईजरी यह जो आटिकल्स है इनको कुछ भी करवाने की कुछ भी अलग डिजाइनिंग देने की जुरूरत नहीं है क्योंकि इसमें हमने जैसे लेस इंसर्ट किया यह से यह वली क्रोशिया लेस आजाएगी इसमें जैसे यह छोटी-छोटी आपको कलर फुल से दिख रहे हैं यह जाएगी वीविंग फाब्रिक में ही यह इसका बैक साइड रहेगा साइड मे इसकी स्लीव आ जाएंगी स्लीव का अपको अलग से फैब्रिक मिलेगा कोटाड ओर यह फाब्रिक रहेगा लेलन कॉर्टन फैब्रिक है यह 100% लेलन कॉर्टन फैब्रिक 3000 की रेंच में बुटीक स्टाइल की यह आर्टिकल्स रहेंगे इसमें यह डार्क ग्रे शेर्ड में रहेगा बॉटम डबल लेस के साथ यह इसकी आजाएगी इम्प्रोइडरी जो की जोग के उपर रहेगी इसमें हम दो तरह से पैटरन रेडी करवा सकते हैं अपने लिए स्टिचिंग के टाइम जैसे कि हम बॉक्स प्लेट का एक होता है डिजाइन वो रेडी करवा सकते हैं या प्रिंसस कली वाला जो पैटरन होता है इसमें वो रेडी करवा सकते हैं दोनों पैटरिन इसमें बहुत ही प्यारे लगेंगे बन कर और वैसे भी थोड़े समरिश कलर्स है पेस्टर शेड्ज अब बहुत बहुत ज्यादा प्यारे है और फैब्रिक पूरी क्वालिटी के साथ साथ में मशीन इंप्रोईडरी है जोक के उपर लीलन कॉटन फैब्रिक रहेगा ये इसका बैक साइड रहेगा ये इसकी स्लीव आ जाएंगी साथ में रहेगा पोटा डोरिया का दुपट्टा फोर साइडर टैसल के साथ एकदम हटकर और कुछ यूनीक से आर्टिकल रहेंगे ये रेंच रहेगी 3000 दुपट्टे की लैंध और विट्थ आपको प बॉटम रहेगा बेबी पिंक कलर में जो वीविंग का थ्रेड इसमें यूज हुआ है फैब्रिक में उसी के कंट्रास्ट को साथ लेकर बॉटम का रैडी किया है फैब्रिक इसमें डबल रहेगी प्रोश्या लेस इंसर्ट ये आ जाएगा जो की उपर साइड में रहेंगी इसकी स्लीव्स पेस्टल है ये सारे के सारे कलर कॉंबिनेशन्स कोई तटकीले भड़कीले वाले कलर्स नहीं है चटकीले वाले समर्ज में ऐसे कलर्स बहुत ही प्यारे लगते हैं सोफ्ट से कलर्स रहते हैं ये दुपट्टा रहेगा कोटा डोरिया में 3000 की रेंच में समर्ज में आपको ऐसे आटिकल्स वियार करके मज़ा आने वाला बहुत ही प्यारी और डिफ्रेंट यह आजाएगा प्लम शेड में रहेगा बॉटम यह रहेगी इसकी नेक्ट लाइन की डिजाइनिंग जो की ब्राउन शेड के साथ है और जो वीविंग का कलर है बढ़ी कलर कॉंबिनेशन रहेगा बॉटम का लेलन कॉटन फैब्रीक जो की वीविंग के साथ रहेगा साथ में रहेगी मशीन इम्डॉइडरी टोटली कुछ हटकर आटिकल्स हैं यह इसका दूपक्टा आजाएगा साथ में 3,000 इमकी रेंज रहेगी नेक्स राजाएगा कोफी शेर्ड यह रिसकी भी इम्रोईजी फैब्रिक बहुत जादा सोफ्ट और कूल फैब्रिक है यह लाइट वीट हैवी फैब्रिक में यह यह इसका आजाएगा दूपक्टा साथ में पूल लाइंट और विट के साथ 3,000 की रेंज में इसमें जो बॉटम का कलर रहेगा सेम रहेगा क्रीम शेड में ही यह वाइट कलर में फैब्रिक से ही है क्रीम शेड है यह यह रहा इसका नेट लाइन का वर्क बहुत ही नीट एंट क्ली वर्क मिलेगा क्वालिटी आपको खुद पता चलेगी जब आपके पास यह फैब्रिक पहुंचेंगे बहुत अच्छी क्वालिटी के साथ इंब्रॉइडरी है फैब्रिक तो है इक्वालिटी के साथ और कुछ डिफरेंट लुक के साथ है यह भी जैसे हम प्रेंट स्वियर करते हैं समर्स में mostly बट यह कुछ different है अगर आप different चाहते हो तो यह रहा इसका दुपट्टा 3000 की रेंच में next तो articles रहेंगे यह वस तरांगना के articles है ठादी cotton में cotton में ही इसका दुपट्टा जाएगा कुछ इस तरह से यह इसका दुपट्टा रहेगा मैं रून और ब्लैक कलर के combination के साथ इसके उपर जो दोर्स रहेंगी वह प्रिंट्स में है पेंच नहीं है यह प्रिंट्स में है फोर साइड़ टेपिंग रहेगी दुपट्टे की फुल लेंथ और विट के साथ कॉट्टन में इसका आ जाएगा बॉट्टम धाई मीटो लेंथ के साथ यह इसका नेट्लाइंग रहेगा जोकी नलकी वोग और इंब्रोईडरी के साथ रहेगा प्यारा साइसका नेट्लाइंग रहेगा जो बस तरांगना के आर्टिकल्स होते हैं उसमें उल्ली नेक्लाइन के उपर वर्क होता है बाकी फैब्री की क्वालिटी खादी कॉटन है यह इसकी वीविंग की लुक देखिया आप बैक साइड से जागा पता चलेगी और यह सोफ्ट फैब्रिक है चुबने वाला बिल्कुल नहीं है स्लीवस के उपर आपको पत्टी मिलेगी अड्जेस्टेबल बैक साइड इसका सेम रहेगा और उनली नेक्लाइन के उपर आपको वर्क मिलेगा साथ में प्यारा सा दुपट्टा रहेगा कॉटन में यह इनकी लुक रहेगी रेंज रहेगी 3500 नेक्स्ट यह भी बस त्राइगना का यह आर्टिकल है इसका जो दुपट्टा रहेगा थोड़ा जैपुरी स्टाइल में रहेगा इसका दुपट्टा आजाएगा चंदेरी में इसका दुपट्टा रहेगा और बॉडर टेपिंग रहेगी फोर साइड़ इसके इसकी प्रेंटिंग कुछ इस तरह से रहेगी ब्लैक एंड ब्रे का कॉंबिनेशन रहेगा दुपट्टे में ग्रे कलर रहेगा इसका बॉटम का जो की डाइमीटर लेंज के साथ रहेगा ये इसकी नेटलेंग रहेगी नलकी बख के साथ साथ में पिंटेक्स रहेंगे नेटलेंग के उपर ये भी खादी कॉटन रहेगा स्ट्राइट्स में रहेगा ये आर्टीकल 100% कॉटन फैब्रिक खादी का यह इसका बैक साइड रहेगा बस तरांगना का यह आर्टिकल है 100% क्वालिटी के साथ होते हैं इनकी आर्टिकल्स यह रहे इसकी लुक 3500 की रेंज में इनमें कुछ भी आपको सिंथेटिक नहीं मिलेगा 100% क्वालिटी के साथ नेक्स वाजिकल्स है यह आजाएगा कोटा दोरिया में दुपट्टा क्योंकि समर्स में कोटा दोरिया फैब्रिक है ना बहुत ही ज्यादा पसंद किया जाता है इसके दुपट्टे के ऊपर आपको यह सारी मशीनी ब्रोइडरी मिलेगी कुछ इस तरह से यालो शेड के रहेंगे फ्लाज इसमें फॉर साइड़ रहेगी क्रोशिया लेस फुल लेंथ और विट के साथ रहेगा यह दुपट्टा यह इसका बॉट्टम आ जाएगा खादी कॉटन में ही धाय मीटर लेंथ के साथ धाय मीटर से ज्यादा ही रहेगा बॉट्टम का फाब्रिक और अभी जैसे समर्स टार्ट हो रहे है तो समर्स में चेक्स है ना जो काफी ज्यादा ट्रेंडी होते हैं यह यह हमारा समर्स का फर्स्ट डिजाइन है चेक्स में इसमें क्या है कि जो नेक्लाइन है नेक्लाइन के उपर डिजाइनिंग है लेस के साथ फिर हमने क्या क्या की नीचे जो घेरा है शर्ट का उसके उपर लेस इंसर्ट करके साथ में यह मशीन इम्रोली की है साथ में इसके अगर आपको requirement लगती है तो आप तब ही इसमें lining attach करवा सकते हो otherwise यह see-through fabric नहीं है soft fabric यह इसकी look खादी cotton में यह भी और अगर हम इसमें contrast करते तो इसकी look बहुत मतलब होता ना कि बढ़की ले colors ऐसे लगती क्योंकि बहुत चुपता यह colors आखों को तो इसको settle सी look देने के लिए हमने दूपट्टे को same वही white shade में ही रहने दिया है जिससे थोड़ा graceful लगे 3500 की range में इसमें 3 color shades में लेंगे same fabric रहेगा bottom यह रहा shirt इसकी laces साथ में रहेगी घेरे के ऊपर embroidery machine embroidery रहेगी back side इसका plane रहेगा और यह जो laces है adjustable है क्योंकि हमने नीचे घेरे पर work दिया है तो उस हिसाब से यह adjustable laces रहेंगी अपनी height के according आप इसको adjust करवा सकते हो साथ में रहेगा quota का दुपट्टा full length and width के साथ 3500 की range में आपकी हमेशा से यह requirement होती है कि मैं हमें आपके दुपट्टा बहुत पसंद आते हैं क्योंकि हम हमेशा इस चीज को ध्यान में रखते हैं कि दुपट्टे की length और width इतनी हो कि जिसे आप पूरे satisfied हूं क्योंकि main grace दुपट्टा के साथ ही आती है यह bottom same इसमें pink color की embroidery रहेगी pink color के flowers बुटीक डिजाइस रहेंगे यह यह दुपट्टा चाहेगा colors हमने बिल्कुल सैटल से colors दें है जो समझ के हिसाब से चलते हैं 3500 की range में next आ जाएगा यह मैंने अपने status में डाला था जिनों जिनोंने मेरा जो status है follow up किया था बहुत अच्छा response दिया अपने status में ही मतलब मुझे video में दिखाने का मौका ही नहीं मिला तो अभी यह मेरे पास पिर मतलब आया है पैटरन वीडियो के लिए तो यह रहा प्योर रहेगा ओर्गंजा का दुपत्ता इसकी प्रिंटिंग देखिए आप बहुत प्यारी प्रिंटिंग रहेगी दुपत्ते की और यह इसमें वर्क रहेगा two-sided ठीक है यह ना तो patching है taping है ठीक है और ना ही यह lace है यह machine embroidery है और tassels रहेंगे cotton tassels रहेंगे इसकी corners पर बहुत ही प्यारा दुपत्ता मुझे तो बहुत प्यारी प्रिंटिंग लगी इसकी और इसका bottom रहेगा और गैनिक cotton में और साथ में आपको मलमल cotton की मिलेगी lining मलमल cotton की रहेगी lining इसमें और गैनिक cotton fabric रहेगा bottom का ठीक है आप थोड़ा सा ध्यान से देखना है इस चीज को और pure chiffon में 100% pure chiffon में रहेगा fabric shirt का इसकी neckline की उपर embroidery दे है हमने यह embroidery आजाएगी neckline के उपर जो colors हमने जो colors दूपटास के उपर है वही colors के साथ embroidery रहेगी साथ में यह lace insert है क्रोशिया बाकी यह सारा pattern क्रोशिया बहुत के रसाथ रहेगा pure chiffon fabric रहेगा इसका जो back side है वो plane आजाएगा इसकी look कुछ इस तरह से रहेगी यह इसकी look का चाहेगी range रहेगी 4500 और हाँ यह single articles है इसमें repeat आपको नहीं मिलेगा फिर आप बात में मैं आप single-singles लाते हो मैं आप double मतलब और आर्टिकल्स ली ला सकते तो इस चीज के लिए यह चीज ध्यान में रखना अगर आपको पसंद आते हैं तो जल्दी से जल्दी screenshot भेजिए ताकि आपके पास यह प्यारे से आर्टिकल्स पहुन सकें colors सबी के बड़े प्यारे हैं दुपट्टा के main यही है कि work थोड़ा सा चेंज रहेगा जैसे shirt का और neckline की embroidery यह दुपट्टा यह रहीज की look बखोत ही प्यारे आर्टिकल्स 4500 की रिंच में यूनीक टोटली यूनीक कासी यूनीक royal look के साथ सभी में आपको lining मिलेगी मलमल की organic cotton fabric यही का bottom का और आप इसका यह देखिए को शिया work है जो full shirt की उपर कई बार मैंने देखा market में कि जो work करवाते हैं शिफोन fabric की उपर वो fabric चित जाता है तो ऐसा कुछ नहीं मिलेगा आपको fabric में यह हम आपको quality दे ले ले हैं तो इतना तो हम देखें यह न यह रहा इसका look backside plane आएकि यह रही दूपट्टे की printing कुछ इस तरह से 4500 की रेंच में और प्लीज सिंगल दूपट्टा के लिए message मत कीजिए क्योंकि मुझे आपको सॉरी बॉलना करता है उसीज के लिए बार बार यह फुल आर्टिकल ही मिलेगा यह रहा इसका bottom as lining यह रहा इसका भी लुक अब इसके flowers देखिए इसके इतने color combinations इतने प्यारे हैं खिलते भी हैं और बहुत bright भी नहीं हैं बहुत प्यारे colors combinations हैं साथ में इसके जो work है न four two sided वो भी बहुत प्यारा सा work रहेगा 45, 4500 की range में next आ चाहेंगे अगर आप search कर रहे हो अपने moms के लिए और अगर आप मेरी एज के हूँ तो I think आपको यह पसंद आने चाहेंगे आर्टिकल इसके उपर सारा आपको आरी work मिलेगा silk का रहेगा दूपट्टा यह इसके tassels रहेंगे four-sided walk मिलेगा आपको दूपट्टे के उपर यह देखी क्योंकि इसका walk थोड़ा heavy है इसलिए दूपट्टा silk में होने के बावजुद भी slip नहीं करेगा बिल्कुल भी कुछ इस इस दूपट्टे की लुक काईगी peach color shade रहेगा यह यह इसका bottom रहेगा silk में 3-meter length के साथ यह रहा इसका shirt का walk कई बार हमारी demand ही होती है कि हमें ऐसा walk चाहिए जो ज्यादा heavy नहों लेकिन look wise बहुत ही प्यारा लगे तो I think यह color और यह walk बहुत ही प्यारे हैं organza base shirt का back side इसका plain रहेगा साथ में रहेगा दूपट्टा, silk में ही full walk के साथ कुछ इस्ता से इसकी look रहेगी और जो इसकी range रहेगी वो रहेगी 6500 इसमें 4 color shades रहेंगे यह फिरोजी shade रहेगा लेकिन lighter नहीं ज्यादा चुबने वाला color नहीं है यह इंप प्रॉजडी की look आपको देखकर पनाजर जाएगा इसकी quality कैसी है फैब्रिक तो है ही quality के साथ और गंजा, soft organza साथ में यह दू पट्टा रहेगा बहुत ही प्यारी है collection यह वली मतलब color sorry बहुत ही सुंदर, 65 hundred की range में सिल्क में bottom फुल क्वालिटी के साथ रहेगा आरे भग लोकल मेटीरियल्स नहीं है यह मेन इसकी जान है इसका दूपट्टा इसकी लुप रहेंगी यह लाइट सा ग्रेंग शीर्ट रहेगा ग्रेपवाइन सी लुक के साथ 65 hundred की range में नेक्स्ट इसमें आजाएगा पिंक शीर्ट ग्रेंगा आज टूपट्ट्टे के लुक के जाएगा यह लुक के यह लुक बाकि ये फैब्रिक सारा प्लेन आएगा, ठीक है, ओनली घेरे पर वोक रहेगा, फुल हैवी दू पट्टा रहेगा, 6500 की रिंच में तो ये थे मेरे आज के आर्टिकल्स, उमीद है कि आपको ये आर्टिकल्स पसंद आए होंगे और अगर आपको आर्टिकल्स पसंद है तो वीडियो को शेर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को शुरू से लेकर आइंट तक देखने के लिए आप सभी का, बहुत बहुत थेंकिए